तो अगर आप भी Kotak Mahindra Bank में अपना सेविंग्स अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं या फिर अगर आपका ऑलरेडी Kotak Mahindra Bank के अंदर सेविंग्स अकाउंट है और अगर आप Kotak Mahindra Bank के अंदर का सबसे बेस्ट डेबिट कार्ड जो कि यहाँ पे Kotak Mahindra Bank का ब्लैक प्लेटिनम डेबिट कार्ड होता है, जो कि इंडिया में one of the most powerful debit card पाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो सकती है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बेनिफिट्स बताने वाला हूँ, इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं क्या क्या चार्जेस हैं और इसके साथ आपको क्या क्या जो है लिमिट मिल जाता है विड्रॉ का या फिर आप पीओएस मशीन पे। ओवरऑल गाइज आज के इस कंप्लीट वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यहां पे आपको Kotak Mahindra Bank का जो ब्लैक प्लेटिनम डेबिट कार्ड है which is international debit card और ये वीज़ा के पावर के साथ आता है, मतलब ये आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा पावरफुल होगा ये। सो गाइज आज के इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे Kotak महिंद्रा के इस डेबिट कार्ड के बारे में, जिसका जो लिमिट है गाइज आप गेस कर सकते हैं, आप इस कार्ड से सिंगल डे में एटीएम से जो है आप एक लाख रुपए विड्रॉ कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक दिन में एक लाख रुपए आप कैश विड्रॉ कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आप डेढ़ लाख रुपए का पीओएस मशीन पे इसको स्वाइप कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं। मतलब ये कि एक दिन में आप एक लाख रुपए प्लस डेढ़ लाख रुपए, लगभग ढाई लाख रुपए आप अपने अकाउंट से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। उसके साथ साथ गाइड इस कार्ड के साथ आपको मिलता है कॉम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस, जिसमें होता यह है कि आप अपने देश में बहुत सारे ऐसे एयरपोर्ट हैं जहां पे आप प्लाजा प्रीमियम या फिर अलग-अलग जो लाउंज होते हैं उसके आ, सर्विस का फ़ायदा उठा सकते हैं सिर्फ और सिर्फ पाँच रुपये में, और वो पाँच रुपये भी आपको 24 घंटे के अंदर आपके खाते में रिटर्न कर दिए जाते हैं। वहाँ पे आप एयरपोर्ट जैसे महंगे जगह पे आप अनलिमिटेड ब्रेकफास्ट, लंच या फिर आप डिनर कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। अगर आप साल में एक बार भी अगर आप इस कार्ड को यूज करके अगर आप लाउंज एक्सेस ले लेते हैं ना, तो समझो कि आपका पैसा वसूल हो गया, क्योंकि आप वहाँ पे कम से कम आप पाँच हज़ार रुपये तक का आप खाना खा सकते हैं। फुल्ली वहाँ पे बफर सिस्टम होता है। और इसका जो कॉम्प्लीमेंट्री लाउंज एक्सेस है वो two lounge access per quarter है, मतलब कि तीन महीने के अंदर दो, तो इस हिसाब से एक साल के अंदर जो है आप आठ बार एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस कर सकते हैं। ऐसे में दोस्तों अगर आप एक फ्रीक्वेंट फ्लायर हैं, आप रेगुलर ट्रैवल करते हैं बाय एयर, तब तो ये कार्ड जो है आपके लिए बिल्कुल मस्ट हैव है। दोस्तों ये जो कार्ड है आपको नए अकाउंट के साथ नहीं मिलता है। आपको Kotak Mahindra Bank में अगर आप नया अकाउंट ओपन करवाते हैं तो उसके साथ जो भी उसका बेसिक जो डेबिट कार्ड होता है वही मिलता है। इस कार्ड के लिए आपको अलग से अप्लाई करना होता है। बेसिकली आप चाहें तो आप ब्रांच विजिट करके अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप ऑनलाइन Kotak Mahindra Bank के नेट बैंकिंग को यूज़ करके जो है आप इस Visa Platinum कार्ड के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। कार्ड के चार्जेस की बात करें गाइस तो यहाँ पे जो है तीन सौ तीस रुपये प्लस जीएसटी, ठीक है, मतलब लगभग आपको तीन सौ अस्सी रुपये आपको इसका जो है चार्ज पड़ता है। इशू चार्ज, मतलब कि एक साल शुरुआती में आपका जो इशू चार्ज होगा वो, और सेम उतना ही लगभग तीन सौ अस्सी रुपये जो सालाना है कार्ड का जो Annual फी है। लेकिन दोस्तों इस कार्ड के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, बहुत सारे रिवार्ड पॉइंट्स हैं, और साथ ही साथ अगर आप इस कार्ड को अच्छे से यूज़ करते हैं ना, अगर आप ट्रांजैक्शंस करते हैं तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है कि आपको जो है प्री अप्रूव क्रेडिट कार्ड भी आपको मिल जाता है आपके नेट बैंकिंग के थ्रू। सो गाइज ये था एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन Kotak Mahindra Bank के Visa Platinum Debit Card को लेकर। आशा और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। और गाइज अगर आप हमारे चैनल फाइनेंशियल Express पे पहली बार आए हैं ना, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिए, ताकि अगली बार जब मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे मिस ना कर सकें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। जय हिंद।